आप कितने चेतन हैं, इससे तय होता है कि अपने भाग्य का कितना हिस्सा आप तय करते हैं। कर्म का मतलब है आपका काम, आपका जीवन आपने बनाया है। ये वो सबसे बड़ी ताकत है जो आप पा सकते हैं।
मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ। क्या हमारे जीवन में वो लोग आते हैं जिनका आना हमारी किस्मत या भाग्य में लिखा होता है?
क्या आप हाल ही में किसी से प्यार करने लगे हैं?
शायद आपसे। हाँ? शायद आपसे।
नहीं, क्योंकि मैं रोमांस को खराब नहीं करना चाहता। देखिए, इसे इस तरह से देखिए। आज सुबह नींद से जागने से लेकर इस पल तक, नींद के इस हिस्से को छोड़ देते हैं, जब आप पूरी तरह से जाग गए, उस पल से लेकर इस पल तक आपका शरीर अपने आप काम कर रहा है। ऐसा है कि नहीं? शारीरिक गतिविधि हो रही है, बाहर और अंदर भी हो रही है या नहीं? तभी हम जीवित हैं। ये हो रही है। मानसिक गतिविधि हो रही है, भावनात्मक गतिविधि हो रही है, ऊर्जा गतिविधि हो रही है। इन चार आयामों की गतिविधि का कितना हिस्सा आपने चेतनता से किया? आज सुबह नींद से जागने से लेकर इस पल तक आपको क्या लगता है, कितना प्रतिशत? कितना प्रतिशत? ये 1% से काफी कम है, मेरा विश्वास कीजिए। जब आप 1% से भी कम काम चेतन होकर करते हैं, चेतन होकर 99% से ज्यादा अचेतन है, तो हर चीज संयोग लगेगी, है ना? सब कुछ ईश्वर का काम लगेगा, क्योंकि आपके 99% काम अचेतन है। एक काम कीजिए, जब आप आज गाड़ी लेकर बाहर जाएं, 99% समय आंखें बंद करके गाड़ी चलाइए। आप देखेंगे कि आप कितने लोगों से मिलते हैं। लेकिन अगर आप आंखें खोलकर पूरी चेतनता से चलाएं, तो आप किसी से इस तरह धमाके के साथ नहीं मिलेंगे। चीजें बिल्कुल अलग तरीके से होंगी। आप कितने चेतन हैं, इससे तय होता है कि अपने भाग्य का कितना हिस्सा आप तय करते हैं। आप कितने अचेतन हैं, इससे तय होता है कि आपकी किस्मत कितनी संयोग से चलेगी। सब कुछ जो संयोग से होता है, हम किसी और शक्ति को इसका कारण बताना चाहते हैं।
नहीं, ये रुकना चाहिए। हमें समझना चाहिए कि कारण हम हैं। क्या कोई और शक्ति नहीं है? बिल्कुल है। ये सृष्टि आपने नहीं बनाई, नहीं मैंने बनाई है, ठीक है? आपने ये सृष्टि नहीं बनाई, नहीं मैंने बनाई है, पर एक शक्ति है, लेकिन वो एक बिल्कुल अलग आयाम है। और अभी जो आपके साथ हो रहा है वो पूरी तरह से आपने बनाया है। आप जहां से हैं, भारत, ये दुनिया की एकमात्र संस्कृति है जो आपको लगातार बताती रही है कि आपका जीवन आपका कर्म है। कर्म मतलब आपका किया हुआ। आपका जीवन आपने बनाया है। जो भी हो रहा है, हो सकता है आप तार्किक रूप से उसका कारण समझ पाएं, हो सकता है न समझ पाएं, लेकिन फिर भी आप एक चीज जानते हैं, अगर मेरे साथ ये हो रहा है तो ये मैंने बनाया है। ये वो सबसे बड़ी ताकत है जो आप पा सकते हैं।
When you understand, my life is my making.
जब आप समझते हैं कि मेरा जीवन मेरा बनाया हुआ है, तो अब तक जो भी हुआ है उससे फर्क नहीं पड़ता। आप अपना कल कैसे बनाएंगे, मैं पूछ रहा हूं। अगर आप बिल्कुल साफ साफ 100% जानते हैं कि मेरा जीवन मेरा बनाया हुआ है, तो आप अपना अगला पल कैसे बनाएंगे, आप कल कैसे बनाएंगे, आप भविष्य कैसे बनाएंगे? सबसे खूबसूरत तरीके से, है ना? यही होने की जरूरत है।